Hello everyone, welcome to I F S. जितने भी हमारे I I T JAM GAT B के एस्पिरेंट्स है, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट एक अनाउंसमेंट है जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। अगर हम बात करते हैं बच्चों तो there are some internship program जिसके बारे में बच्चों को अक्सर पता नहीं होता है। Students are not that much aware. वो पूछते हैं कि मैम हमें इंटर्नशिप करनी है, हमें कुछ वर्क करना है, हमें अपने रेज्यूम में कुछ चीज़ें अपडेट करनी है, बट ये अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ मिलती है? तो स्टूडेंट्स, एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। I I T Bombay आप लोगों के लिए एक इंटर्नशिप अवार्ड कुछ लेके आया है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे हमारे आज के इस पूरे वीडियो में। कैसे आप यहाँ पे जा सकते हो, लास्ट डेट क्या है, कब अप्लाई करना है, आप एलिजिबल हो या नहीं हो, ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, आप सिंपली सर्च करोगे I I T Bombay internship तो आपको ये वाला पूरा जो पेज मैं आपको डिस्प्ले कर रही हूँ, that every that entire page will be display to you. अब इसमें आप देख सकते हो, पहले तुमने अवार्ड के बारे में बताया है, ठीक है। देखो एक इंपॉर्टेंट बात, the selected interns are required to work full time. Okay, तो ये फोर टू सिक्स मंथ्स का एक प्रोजेक्ट रहने वाला है आपके लिए, और इसमें आप अगर काम करते हो तो आपको पंद्रह हज़ार का भी स्टाइपेंड अमाउंट मिलने वाला है, और ये एक फुल टाइम वर्क है। तो आप इस टाइम पे अपने जो भी आप आ, का जो भी सेमेस्टर है वो आप कंटिन्यू नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको यहाँ इंस्टीट्यूट में जाके ये प्रोग्राम अटेंड करना है। तो एक बात का ध्यान रखें, ठीक है। उसके बाद में हम लोग बाकी बातें भी देखेंगे। सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट डेट्स क्या है, तो याद रखना है कि ये फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं थर्टीन्थ ऑफ सितंबर से, थर्ड अक्टूबर लास्ट डेट, तो थर्ड अक्टूबर के पहले तक आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बताया गया है शॉर्ट लिस्टिंग जो है वो अक्टूबर में हो जाएगी, इंटरव्यूज नवंबर में हो जाएंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में दिसंबर में बता दिया जाएगा, मतलब कि जनवरी two thousand twenty five to June two thousand twenty five आप लोग इस प्रोग्राम में काम कर सकते हो। सो if आपके कॉलेज में अलाउड है आप लोगों को, अगर आप ये इंटर्नशिप प्रोग्राम करने जा सकते हो सिक्स मंथ्स के लिए, तो मुझे लगता है बहुत ही बहुत ही बेटर अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए to get a good exposure. यहाँ पे काफ़ी सारी बातें आप सीखोगे, कैसे काम किया जाता है, लैब में क्या क्या चीज़ें होती है, ये सारी बातें आपको यहाँ से पता चलेगी। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है how to apply, and जब आप यहाँ पे जाओगे तो आपको एक फॉर्म, एक लिंक नजर आ रहा है, है ना, for applying you have to link on the following link. तो अगर आप यहाँ पे चले जाओगे तो यहाँ पे जाके आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालना पड़ेगा। ओके, और अगर आप एक न्यू स्टूडेंट हो, आपने रजिस्टर नहीं किया है, तो न्यू एप्लीकेंट्स के रजिस्ट्रेशन के लिए भी एक फॉर्म दिया गया है, तो आप लोग इस फॉर्म को फिल करके अपने क्रेडेंशियल्स भर के अपना एक आईडी पासवर्ड जनरेट कर लो, एंड then login करके आप लोग अपना पूरा फॉर्म यहाँ से फिल कर सकते हो। ठीक है, तो ये इन्फॉर्मेशन तो आप लोगों को यहाँ से मिल जाएगी।
ठीक है। Then back आके आप लोग और चीज़ें देख सकते हो। अब आप देखोगे तो पहले थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लो यहाँ से कि क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं जो इस सिक्स मंथ्स के लिए अवेलेबल है। तो आप यहीं पे जाके चेक कर सकते हो। हमने होम पेज के सारी इन्फॉर्मेशन अभी डिस्कस कर ली थी। अवेलेबल प्रोजेक्ट्स में अगर आप जाते हो बच्चों तो यहाँ पे आपको अपना डिपार्टमेंट सिलेक्ट करना है। अब क्योंकि आप सारे बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स हो तो I would recommend you this bio sciences and bio engineering. और इसमें आप देख सकते हो कि कौन कौन सा वर्क अभी कर चलने वाला है, क्या क्या वहाँ पे काम हो रहा है। तो आपका जो भी इंटरेस्ट है, होस्ट पैथोजन इंटरेक्शन स्टडी करना है, एंटी कैंसर स्टडी करना है, थेराप्यूटिक एंटीबॉडी डेवलपमेंट है, वेसिकल्स की कुछ स्टडी है, तो सुडोमोनास फेजेस, तो बहुत सारी स्टडी है, बहुत सारा वर्क है जो ऑलरेडी वहाँ पे चल रहा है। उन्होंने वहाँ पे जो भी आपके हेड रहेंगे उनका भी नाम बताया है यहाँ पे, और उसके अलावा they have told कि वो एग्जैक्टली क्या काम कर रहे हैं। Suppose if you are interested कि आपको ये zebra fish isolation and characterization of the exosome from the zebra fish, अगर आपको ये करना है उसको सिंपली आप क्लिक करोगे तो आपको और सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी। आपके पी आई का नाम मिल जाएगा, प्रोजेक्ट का टाइटल क्या है, प्रोजेक्ट में क्या काम चल रहा है उसका एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन पार्ट है। अगर आपको लगता है कि आपको इस वर्क में इंटरेस्ट है तो आप इसकी सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ लें पहले, तो इससे क्या रिजल्ट मिलने वाला है, आप क्या क्या लर्निंग्स लोगे जब आप स्टडी करोगे। तो देखो आपको यहाँ पे फैक्ट्स सीखने का मौका मिल रहा है, आपको यहाँ पे माइक्रोस्कोपी हैंडलिंग, ये सारी चीज़ें सीखने का आपको मौका मिल रहा है। अब उन्होंने ये भी बताया है कि रिक्वायरमेंट क्या है इंटर्न्स की, तो यहाँ पे डिग्री बताई गई है second year of the masters program. इसका मतलब ये कि ये वाला जो प्रोजेक्ट है स्पेसिफिकली वो कोई बैचलर्स वाला स्टूडेंट इसमें नहीं काम कर सकता है, जो भी हमारे मास्टर्स में सेकेंड ईयर में है। बहुत बार क्या होता है तो आप लोगों का जो मास्टर सेकेंड ईयर में जो आपका लास्ट सेमेस्टर होता है वहाँ पे आप वैसे ही कोई प्रोजेक्ट पे काम करते हो, है ना, अपना थीसिस डिसर्टेशन सबमिट करने को, तो आप लोग ये वाला काम भी वहाँ पे कर सकते हो। Discipline they have not mentioned. Technical background में बोला गया है कि आपकी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री अच्छी होनी चाहिए। तो इस तरीके से बच्चों आप यहाँ पे इंटर्नशिप की डिटेल्स ले सकते हो। अगर हम ये एंटी कैंसर की बात करें, अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, जो भी they have again given the entire information, then they have said कि रिक्वायरमेंट क्या है, तो सेकेंड ईयर मास्टर स्टूडेंट या फिर थर्ड और fourth year of a bachelors program, मतलब बी एस सी के बच्चे भी यहाँ पे जा सकते हैं, एम एस सी के बच्चे भी यहाँ पे जा सकते हैं। तो अलग अलग प्रोजेक्ट्स में अलग अलग रिक्वायरमेंट्स है। आप इन सारे प्रोजेक्ट्स को एक बार ध्यान से पढ़ो, आपका जो भी इंटरेस्ट है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो एंड then उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
तो पहली बात तो ये कि अवेलेबल प्रोजेक्ट्स में आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएगी। एलिजिबिलिटी हमने अभी अभी देखी है। इन्होंने क्या बोला है, that should be a second year of masters. अगर आप एम एस सी कर रहे हो तो आपका सेकेंड ईयर अभी चलना चाहिए, फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए नहीं है, या फिर थर्ड और fourth year of the bachelors program. B S C वाले बच्चों का तो थर्ड ईयर ही लास्ट होता है, बी टेक वालों का फोर्थ ईयर लास्ट होता है। तो अगर बैचलर्स कर रहे हो आप तो थर्ड या फोर्थ ईयर के स्टूडेंट्स यहाँ पे जाके अपना जो भी चीज़ें हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Should be among the top twenty percent in the previous year of your discipline, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला गया है, तो आपके कॉलेज में आपका जो स्कोर है, आपका जो रैंक है, आप टॉप ट्वेंटी स्टूडेंट्स में होने चाहिए एंड आपको अपने प्रिंसिपल का सर्टिफिकेट यहाँ पे ले जाना पड़ेगा, ठीक है। During when you will apply. Should be a full time student, आपको एक फुल टाइम स्टूडेंट रहना होगा। पास आउट हो तो आप यहाँ पे नहीं जा सकते हो, अगर आप कहीं पे एक एनरोल्ड स्टूडेंट हो तो आप यहाँ पे जा सकते हो डेफिनेटली, ठीक है। So they should be able to work full time for the internship, part time internship नहीं है। मतलब ये नहीं कि आप IIT Bombay में कुछ आ, कुछ टाइम स्पेंड करोगे बाकी टाइम यहाँ स्पेंड करो, नहीं, आपको यहीं पे जाके पूरा का पूरा वर्क आपको यहाँ पे करना होगा। अब ये कैसे सिलेक्ट करेंगे, उनके पास में बहुत सारे एप्लीकेशंस आएंगे। So what is the criteria, क्या आपके चांसेस है सिलेक्ट होने के। तो पहले तो बोला गया है कि आप लोगों के स्क्रीनिंग होने वाले हैं आपके एप्लीकेशन के बेसिस पे कि आपने क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट की है, आपने क्या अपने बारे में बताया है। Then test है, इंटरव्यू है, उसके बाद में आपके जो भी एकेडमिक वर्क्स है, आपने कुछ पार्टिसिपेट किया होगा किसी एग्जाम्स में, तो वो सारी चीज़ें भी आपकी यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। उसके बाद में एक अच्छी चीज़ बोली गई है कि अगर वो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं तो आपके आने जाने का जो भी एक्सपेंस है वो पे किया जाएगा, ये आपको खुद से पे करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस टिकट का जो भी प्रिंट है वो आपको यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। But they have said that train fare second class या स्लीपर क्लास का जो भी इंटर्न्स इंटर्नशिप आप लोग यहाँ पे करोगे तो आपके जो भी एडवाइज़र रहेंगे वो IIT Bombay की ही फैकल्टी रहेगी, कोई और आपको नहीं गाइड करने वाला है। IIT Bombay की ही जो फैकल्टी है वो आपको इस प्रोजेक्ट में हेल्प करने वाले हैं। Only one proposal from one faculty member will be considered, ठीक है। If a faculty member is not received any intern for his proposal, he or she may select. तो ये तो फैकल्टी के बारे में है कि अगर उनको उनके प्रोजेक्ट में अप्लाई नहीं किया तो वो बाकियों से भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पे बताई गई है about the selection procedure. How to apply, ये बातें तो खैर हमने कर ली है। अब देखो ये जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स है ये अभी ऑफकोर्स अपडेटेड नहीं है, क्योंकि जब आप लोग भेजोगे उसके बाद में ही यहाँ पे चीज़ें शॉर्टलिस्ट एक्सेट्रा की जाएगी।
सिलेक्टेड कैंडिडेट्स जो है, अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन ऑलरेडी गिवन है। तो ये तो खैर पिछले बार की इंफॉर्मेशन है, ओके, ये जो है ये पिछले बार की इंफॉर्मेशन है। तो as you all can see कि यहाँ पे काफ़ी सारे एप्लीकेशंस हमको ऑलरेडी नज़र आ रहे हैं bio sciences and bio engineering में कि भाई उन्हें किस फैकल्टी के अंडर काम करना है, सिलेक्टेड कैंडिडेट कौन से हैं, वेट लिस्टिंग लिस्ट में मतलब वेट कौन कौन कर रहे हैं, तो ये सारी डिटेल्स आप लोगों को यहाँ से मिल जाएगी। तो बहुत ही ट्रांसपेरेंट है सारी चीज़ें, आपको यहाँ पे दिख जाएगा कौन अप्लाई किया है, किसने अप्लाई नहीं किया है, क्या चांसेस है आप लोगों के। तो मुझे तो लगता है कि एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। फाइनल जो लिस्ट रहेगी वो आप लोगों को बाद में पता चल जाएगी। तो देख सकते हो एक बहुत ही आप लोगों के लिए विन विन सिचुएशन है। सिक्स मंथ्स का project to do at I I T Bombay as well as you will get the fellowship. तो ये एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो आप सभी ने ट्राई करना चाहिए। ओके? और जो भी हमारे एस्पिरेंट्स जो प्रिपेयर अभी कर रहे हैं, जो अभी शायद बैचलर्स कर रहे हैं, जिनको I I T JAM qualify करना है, जिनको GAT B क्वालिफाई करना है, बच्चों आप देख सकते हो by qualifying these examinations you get to enter these institutes जहाँ पे इतने बढ़िया लेवल का काम किया जाता है। प्रोजेक्ट्स के बारे में ज़रूर सबने एक बार रीड करें और आपका जो भी इंटरेस्ट है, आप अगर बीएससी फाइनल ईयर में हो तो आप लोग अपने कॉलेज से परमिशन ले सकते हो और वहाँ पे जाके कर सकते हो। अब देखो बहुत सारे बच्चों के बहुत सारे क्वेरीज आएंगे इसके बारे में, तो यहाँ पे एक दिया है उन्होंने फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस का भी। तो एक जो बहुत आता है कि यूजी स्टूडेंट है, छः महीना स्पेंड करना पड़ेगा, तो उनके खुद के कोर्स का क्या होगा, उनके खुद का जो फोर्थ सॉरी जो सिक्स सेमेस्टर उसका क्या होगा। तो क्या बोला गया है, this scheme is available for the students who do not have any course work to be done in the college. बहुत सारे कॉलेजेस में ये होता है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में ये होता है कि उनका जो लास्ट ईयर रहता है ना, उस साल उनको कोई पढ़ाई नहीं करनी होती है, उनको प्रोजेक्ट ही करना होता है। तो ये उन बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और अगर बाकी स्टूडेंट्स को भी अगर जाना है तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको अपने प्रोजेक्ट इन्वेस्टिगेटर को इन्फॉर्म करना होगा और अपने कॉलेज से एक लेटर इनको प्रोवाइड करना होगा कि हमें अलाउ किया गया है कि हम यहाँ पे आके अपना जो भी आ, जो भी अपना प्रोजेक्ट वर्क है वो कर सकें। ठीक है, तो आप लोगों को ये सारी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ से मिल जाएगी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन से। अगर आपकी इसके अलावा भी और कोई क्वेरी है तो वो भी आप लोग हमसे पूछ सकते हो। Definitely we will be helping you with that as well. So I hope this information is useful. आप लोगों को इन्फॉर्मेशन बहुत काम आई होगी होगी।
So do share this news with your friends as well. जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जिनके साथ आप जाना चाहते हो, सो जो छः महीना आपको वहाँ जाके रहना है, प्रोजेक्ट करना है, बहुत बहुत सारे आपकी मेमोरीज बनने वाली है और काफ़ी कुछ आप लोगों को यहाँ पे सीखने का मौका मिलने वाला है। So definitely this is a golden opportunity for all of you. आप यहाँ जाके भी अपना इंटर्नशिप कर सकते हो and please share this information with your other friends as well. Plus जितने भी हमारे एस्पिरेंट्स हैं जो टारगेट कर रहा है I I T JAM and GAT B, आप लोगों के लिए हम एक न्यू बैच लेके आए हैं बच्चों, जो स्टार्ट होने वाला है थर्टीएथ ऑफ सितंबर से। सो थर्टीएथ ऑफ सितंबर से हमारी ये न्यू बैच स्टार्ट होगी जहाँ पे आप लोगों को physics, chemistry, maths, biology, all these topics will be covered. तो ध्यान रखना है, एक बहुत ही बढ़िया मौका है हमारे सारे एस्पिरेंट्स के लिए to go and learn and prepare yourself from this particular batch. आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए अबाउट the examination, चाहे वो I I T JAM का सिलेबस हो, पेपर का एनालिसिस हो कि कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हो, काफ़ी सारी चीज़ें हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। Visit the website and you can get all the information from here. Learn with us and get yourself selected with a single digit rank. Have a great day everyone and a very happy learning too.